हेलो, जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Satya excellent यूट्यूब चैनल में। दोस्तों यहाँ पर मैं खास लेके आया हूँ उन लोगों के लिए जो लोग आईटीआई की परीक्षा देने वाले हैं, सेकेंड ईयर का एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए, क्योंकि ये क्वेश्चन जो आपको बताया जा रहा है ये इलेक्ट्रीशियन के लिए और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। आईटीआई से संबंधित बहुत सारी भी जानकारी दी जाती है और साथ साथ कोई भी रोजगार मेला, कैंपस सिलेक्शन या अप्रेंटिसशिप की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नीचे आपको सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसके बाद आप बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर हम आपको कुछ क्वेश्चन बता रहे हैं जो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और आज थोड़ा सा लंबा वीडियो होने वाला है, तो इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछने वाले हैं और बहुत सी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपको बताने वाले भी हैं। तो चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर कुछ किताबी क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल एक लाइन में ही आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कि ये क्वेश्चन क्या कर रहा है और इसका आंसर क्या होगा। तो चलिए आज का क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, डीसी मोटरों की बनावट कैसी होती है? यहाँ पर आपका आंसर मिलता है डीसी मोटरों के समान होती है, केवल फ्रेम बनावट निम्न होती है। जो आपका डीसी मोटर की जो बनावट होती है वो कैसी होती है? तो डीसी सॉरी डीसी जनरेटरों के समान होती है, केवल फ्रेम बनावट भिन्न होता है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर है दो, फील्ड फ्लक्स घटाने से मोटर की गति पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो वो भी क्या होती है, घट जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि DC motor का फ्लक्स शून्य हो जाए तो उसकी गति क्या होगी? तो उस समय उसकी गति क्या हो जाएगी, शून्य हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिफ्ट के लिए कौन से प्रकार के मोटर का प्रयोग किया जाता है? तो सीरीज मोटर का प्रयोग किया जाता है। हालांकि आप सभी को मालूम है कि जो लिफ्ट में जो प्रयोग होता है मोटर, कौन सा प्रयोग होता है? तो उस समय सीरीज मोटर प्रयुक्त होता है। और सीरीज मोटर की एक और विशेषता है, उसको बिना लोड के आप नहीं चालू कर सकते हैं, बहुत ही खतरनाक साबित होता है। आगे बात करते हैं दोस्तों, इंटरपोल किसके साथ श्रेणी में जुड़े होते हैं? तो ये आर्मेचर के साथ सीरीज में जुड़े होते हैं, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर है अगला, यदि लोडेड शंट मोटर के फील्ड कनेक्शन अचानक डिस्कनेक्ट हो जाए तो क्या होगा? तो उस समय क्या हो जाएगा, फ्यूज जो होता है वो फ्यूज आपका फ्यूज वायर उड़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, छाया किसके कारण होती है? तो लैंपों के निरंतर पर लगने के कारण ये जो छाया होती है। ठीक है, प्रदीप्ति से संबंधित ये आपका क्वेश्चन है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रकाशीय गणनाएं करने के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? तो ल्यूमेन का प्रकाश फ्लक्स विधि इसे अपनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमरे का इंसुलेशन किस पर निर्भर करता है? तो ये छत और दीवार दोनों के रंग पर ये अर्थात उसके कलर पर ये अंतर नजर आता है। आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश का एक समान वितरण किस पर निर्भर करता है? तो ऊंचाई के अनुपात पर निर्भर करता है, अर्थात उस स्थान की ऊंचाई के अनुपात पर यह निर्भर करता है। क्या? प्रकाश का एक समान वितरण प्रकाश निर्भर जो करता है ये स्थान, ऊंचाई और अनुपात पर यह निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टंगस्टन फिलामेंट लैंप में निष्क्रिय गैस के प्रयोग का उद्देश्य क्या है? जो आपका टंगस्टन फिलामेंट होता है उसमें जो निष्क्रिय गैस प्रयोग की जाती है वो किस लिए प्रयोग की जाती है? तो हंटिंग एलिमेंट का गलनांक बढ़ाने के लिए ये गैसें प्रयोग की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडियम वाष्प लैंप के साथ श्रेणी में चोक का प्रयोग किस लिए किया जाता है? देखिए यहाँ पर आपको जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ ये क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और ऐसे ही क्वेश्चन आपको परीक्षाओं में देखने को मिलते हैं। हालांकि आप सभी को मालूम है कि जो आपका परीक्षा में क्वेश्चन आते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप के आते हैं, चार ऑप्शन भी दिए रहते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पर जो क्वेश्चन बता रहा हूँ डायरेक्ट आपको केवल क्वेश्चन है और वहाँ पर आपको आंसर मिल रहा है। ठीक है, तो इस तरह आपको एक ही लाइन में और यहाँ पर एक ही क्वेश्चन और आंसर में पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जा रहा है। यहाँ पर आपको ऑप्शन की कोई भी जरूरत नहीं है। यदि आप ऑप्शन का भी चाहते हैं तो उसके लिए मैं सारी बहुत सारी वीडियो बनाऊंगा या बहुत सारी वीडियो मैंने पहले से भी बना रखी, आप जाकर देख सकते हैं। आगे हम बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है, मरकरी वाष्प लैंप की औसत आयु कितनी होती है? तो मैंने प्रदीप्ति जब आपको चैप्टर पढ़ाया था, ठीक है, उसमें मैंने आपको बताया था कि जो मरकरी वाष्प लैंप की जो औसत आयु होती है तीन हज़ार घंटे होती है। यहाँ पर भी आंसर आपका है तीन हज़ार घंटे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, सिंक्रोनस मोटर की बनावट किसके समान होती है? तो अल्टरनेटर चैप्टर में मैंने आपको बताया था कि जो सिंक्रोनस मोटर की बनावट होती है वो अल्टरनेटर के समान होती है। ठीक है, अल्टरनेटर जो मैंने आपको क्वेश्चन बताया था उसमें भी बताया था, जो लोग पुराने हैं वो लोग समझते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, शून्य लोड रनिंग अवस्था में प्रेरित वोल्टेज और सप्लाई वोल्टेज के बीच का कोण जो होता है वो कितना होता है? तो वो शून्य अंश होता है। कितना होता है? शून्य अंश होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रोटर पोल और रोटर पोल के बीच का कोण होता है तो टॉर्क कोण होता है। रोटर पोल और स्टेटर पोल के जो बीच का कोण होता है वो टॉर्क कोण होता है। अगला क्वेश्चन है, यदि सिंक्रोनस मोटर का फील्ड अल्प उत्तेजित हो तो शक्ति गुणांक क्या होगा? तो उस समय पश्चिमगामी होगा। क्या होगा? नब्बे अंश पश्चिमगामी होता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि कुंडली में धारा की दिशा किसके ज्ञात की जा सकती है? तो ये फ्लेमिंग के हस्त नियम क्या था, दाएं हस्त नियम के द्वारा हम इसको दिशा इसकी सहायता से हम ज्ञात कर सकते हैं किसकी कुंडली में जो धारा प्रवाहित हो रही है उसकी दिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथक उत्तेजित जनरेटर में क्षेत्र वाइंडिंग किसके द्वारा उत्तेजित होती है? तो प्रत्यक्ष धारा के बाह्य स्रोत द्वारा उत्तेजित होती है। ठीक है, नीचे आपको आंसर मिल जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं।
अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको 75 क्वेश्चन बताने वाला हूँ, थोड़ा सा लंबी वीडियो है तो आप वीडियो को जरूर अंत तक देखिएगा और चैनल पर नए अर्थात सत्या एक्सीलेंट यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि शंट कुंडलन का प्रतिरोध होता है तो आर्मेचर कुंडलन के से अधिक होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ओवरलेड ओवरलोड कॉइल, जिसे हम शॉर्टकट में OLC कहते हैं, ठीक है, का क्या कार्य है, तो इसका क्या कार्य पूछ रहा है, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा कि ओवरलोड स्थिति में मोटर को ऑफ करना OLC का मुख्य इसका कारण है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं, वार्ड लियोनार्ड गति नियंत्रण विधि की क्या विशेषता है, ठीक है, ये इसकी क्या विशेषता है, तो ये विपरीत दिशा में अधिकतम घूर्णन गति प्राप्त करना इसकी मेन विशेषता है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है वेव वाइंडिंग में समांतर पथों अर्थात ए की संख्या कितनी होती है, तो दो होती है। कितनी होती है, दो होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक इलेक्ट्रॉन की व्यक्त की जाती है, तो यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन के द्वारा इसको हम ए ई पी पावर शून्य अर्थात इस तरह हम व्यक्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अल्टरनेटर द्वारा उत्पन्न विद्युत वाहक बल अर्थात EMF जिसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स की आवृत्ति किस पर निर्भर करती है, तो पोल्स की संख्या तथा घूर्णन गति पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे आप देख सकते हैं दिया गया है कि सामान्यतः उत्तेजक को स्थापित किया जाता है तो रोटर शाफ्ट पर, ठीक है, सामान्यतः उत्तेजक को स्थापित किया जाता है तो रोटर शाफ्ट पर इसे उत्तेजित किया जाता है या स्थापित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है मरकरी वाष्प लैंप को किस स्थिति में प्रचलित किया जाता है, तो ऊर्ध्वाधर स्थिति में इसे हम प्रचलित करते हैं। हालांकि कुछ क्वेश्चन मैंने आपको पहले इसमें से करा दिया है, ठीक है, कुछ आपको रिविजन भी हो जाएगा दो बार यदि आया हो तो। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किसी लैंप की दक्षता किस में मापी जाती है, तो कोई भी लैंप है उसकी जो दक्षता पूछ रहा है तो किसमें उसमें नापी जाती है, तो ल्यूमन प्रति वाट में नापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इल्यूमिनेशन की तीव्रता किस से मापी जाती है, तो ल्यूमन प्रति स्टेरेडियम, ठीक है, ये, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जो लोग इस समय फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम दिए हैं उनसे पूछे, ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था। अगले क्वेश्चन में बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है प्रतिरोधी हीटिंग ओवर का तापमान किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है, तो थर्मोस्टेट के प्रयोग द्वारा हम इसे आसानी से नियंत्रित कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक प्रत्यक्ष प्रतिरोध हीटिंग भट्टी में सतह पर एक उच्च प्रतिरोधी पदार्थ किस लिए छिड़का जाता है, तो ये किस लिए छिड़का जाता है, तो अच्छी सतता बनाए रखने के लिए इसको हम छिड़कते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्युत भट्टी की दक्षता कितनी होती है। देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा है, विद्युत भट्टी की दक्षता कितनी होती है, तो 75 से 100% तक होती है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कोरलेस इंडक्शन मोटर को किस पर प्रचलित किया जाता है। देखिए को कोरलेस जो इंडक्शन मोटर होते हैं, ठीक है, उसे हम उच्च आवृत्ति पर हम उसे प्रचलित करते हैं, ठीक है, हाई फ्रीक्वेंसी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है इंडक्शन हीटिंग में ऊष्मा कैसे उत्पन्न होती है, तो पदार्थ में प्रेरित धारा से उत्पन्न होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत फर्नेसों का तापमान मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर पैरोमीटर का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विद्युत आर्क फर्नेस में कौन सा इलेक्ट्रोड प्रयोग किया जाता है? तो कार्बन का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, और फर्नेस में हीटिंग चैम्बर का डिजाइन गोल क्यों बनाया जाता है? तो ये रेफ्रिजरेटरों में लाइटिंग को घटाने के लिए इसको गोल बनाया जाता है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि परिपथ का गुण को विद्युतीय ऊर्जा को ताप में बदलता है क्या कहलाता है? तो ये प्रतिरोध है जो, जो इसका कार्य होता है, ठीक है। विद्युत ऊर्जा को विद्युतीय ऊर्जा को ताप में बदलता है, ये आपका प्रतिरोध कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चालक के नेटवर्क में धारा के प्रवाह समझने हेतु कौन सा नियम व्यवहार किए जाता है? तो ये किरचॉफ का नियम व्यवहार करता है। अगला क्वेश्चन है, किसी विद्युतीय परिपथ में किसी बिंदु पर धाराओं का बीजगणितीय योग कितना होता है? तो आप सभी को मालूम है ये एक डिफिनीशन है और इस डिफिनीशन में कहा जाता है, ठीक है, इसका जो बीजगणितीय योग होता है शून्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किरचॉफ के लूप नियम किसके संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित हो? ये आवेश के संरक्षण पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, धातु का ताप बढ़ने से उसका प्रतिरोध क्या होता है? तो बढ़ता है। क्या होता है? बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युतीय प्रतिरोधकता का मात्रक क्या होता है? तो ओम प्रति मीटर होता है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि धातु का ताप बढ़ने से उसका प्रतिरोध क्या होता है? तो वो धातु का प्रतिरोध जब बढ़ता है तो उसका जो प्रतिरोध होता है वो भी बढ़ता है। जो धातु का ताप होता है उसी यदि हम बढ़ा दें तो उसका जो प्रतिरोध होता है वो भी बढ़ जाता है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युतीय प्रतिरोधकता का मात्रक क्या है? तो ओम मीटर है। क्या होता है? ओम मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, व्हीटस्टोन सेतु से क्या मापा जाता है? तो सभी को मालूम है कि उच्च तथा निम्न प्रतिरोध जो होता है वो व्हीटस्टोन सेतु से हम आसानी से माप सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा क्या मापा जाता है? तो ऊर्जा मापा जाता है। क्या नापा जाता है? ऊर्जा मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है, चुंबकीय प्रेरण का मात्रक क्या है? तो टेस्ला है। क्या है? टेस्ला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम्पियर मीटर का मात्रक क्या है? तो ध्रुव सामर्थ्य का यह मात्रक होता है एम्पियर मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी चालक में आवेश के गतिमान होने की दर को क्या कहते हैं? तो उसे हम विद्युत धारा कहते हैं। क्या कहते हैं? विद्युत धारा कहते हैं। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि शुद्ध इंडक्टिव परिपथ की आवृत्ति आदि हो तो परिपथ की धारा क्या होगी? तो दो गुनी हो जाएगी। क्या हो जाएगी? दो गुनी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समांतर परिपथ की कुल धारा किसके साथ ज्ञात की जा सकती है? तो किरचॉफ नियम के द्वारा हम आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कुल शक्ति गुणांक की तुलना में शाखा का शक्ति गुणांक क्या होता है? तो निम्न होगा। क्या होगा? निम्न होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भी वोल्टेज सप्लाई पर तीन शाखाएँ समांतर में जुड़ी है, कौन सी परिणाम समान होगा? तो प्रत्येक शाखा पर वोल्टेज जो होगा वो क्या होगा? समान होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो फेज सप्लाई में वाइंडिंग के विद्युतीय विस्थापन क्या होगा? तो 90 अंश होगा। क्या होगा? 90 डिग्री होगा।
अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, मोटर किस दिशा में एक्शन गति करता है? तो जिस ओर परिपथ जो कमज़ोर होता है, ठीक है, कमज़ोर फील्ड भी कर सकते हैं कि जिस तरफ कमज़ोर फील्ड बनाता है उसी तरफ वो क्या होता है, गति करने लगता है। तो यहाँ पर भी आंसर आपको वही मिलेगा कि कमज़ोर फील्ड की ओर वो गति करने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हर फ्रेम में कितने फील्ड होते हैं? तो दो फील्ड होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक टूटी हुई कॉयल में कोई रेजिस्टेंस नहीं होता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑटो transformer, ठीक है, ऑटो transformer का आपने नाम सुना होगा। इसमें पूछ रहा है कि ऑटो transformer अधिकतर कहाँ प्रयोग किया जाता है? तो ई एच टी अर्थात एक्स्ट्रा हाई टेंशन में इसका प्रयोग किया जाता है। किस रूप में? तो transformer के रूप में टेलीविज़न में इसका प्रयोग किया जाता है। देखिए यहाँ पर भी आपको आंसर मिल जाता है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, द्रव अग्निशामक किस श्रेणी में आता है? तो ये श्रेणी बी के श्रेणी में आता है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, सर्किट जिसके द्वारा सूचक रेडियो सिग्नल पर लागू किए जाती है को क्या कहते हैं? तो उसे हम मॉड्यूलेटर कहते हैं। क्या कहते हैं? मॉड्यूलेटर कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिग्नल जनरेटर का सही प्रयोग है? तो रिसीवर में एलोंग करने में इसका सही इसका प्रयोग होता है। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं, फ्रीक्वेंसी मल्टीप्लायर ऑपरेट करता है? तो ये क्लास बी में ऑपरेट करता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, किसी साइकिल के उच्चतम मान को क्या कहते हैं? तो एम्पलीट्यूड कहते हैं। क्या कहते हैं? एम्पलीट्यूड कहते हैं। यहाँ पर आंसर आपको मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉमन प्रकार कॉन्फ़िगरेशन से सबसे कम इनपुट इम्पीडेंस देता है? तो ये कॉमन बेस देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी ट्रांसमीटर में कलेक्टर क्षेत्र को क्या बनाया जाता है? तो एमिटर क्षेत्र से बड़ा बनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ट्रांजिस्टर को प्रचलित किया जा सकता है? तो सीई और सीबी या सीसी शैली में इसको हम आसानी से प्रचलित कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टील पर मैग्नेट अधिक आकर्षित होता है क्यों? इसका आंसर आपको मिलेगा मैग्नेटिक इंडक्शन के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा ऑसिलेटर क्रिस्टल का प्रयोग दिखाया जाता है? तो पीजो इलेक्ट्रिक, ठीक है, पीजो इलेक्ट्रिक का प्रभाव सबसे अधिक यहाँ पर प्रयोग में दिखाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिस्टल वाले ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी बहुत ही स्थिर होती है, ठीक है, स्थिर होती है, यहाँ पर आंसर आपको मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एन टाइप सेमीकंडक्टर पदार्थ में मेजोरिटी कैरियर होते हैं? तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुल वेव रेक्टिफायर की रिपुल फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? तो 100 हर्ट्ज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेजिस्टेंस का इंसुलेशन किस तत्व पर निर्भर करता है? तो आर्द्रता के बढ़ने पर यह बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंची आवाज़ पर सिग्नल डिस्चार्ज डिस्टॉर्ट हो जाता है तो क्या खराबी होती है? तो इसमें ए जी सी जो स्टेज में होता है वही इसका खराब हो जाता है।
तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको 75 क्वेश्चन बताए जो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन थे, ठीक है। आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करो कीजिएगा और जो भी लोग हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ना चाहते हैं सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।